हेलो एवरीवन, आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं आपके पर्सन का लव मैसेज क्या है, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। आज की रीडिंग में हम यही देखने वाले हैं। चलिए कार्ड्स निकालते हैं, देखते हैं कि आज वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। चलिए कुछ कार्ड्स निकालते हैं। सो, ये कार्ड्स ज़्यादा हैं, सो मैं नहीं ले रही हूँ इनको। एक एक करके कार्ड्स निकलेंगे ना, सो वो हम ले लेंगे। ओके, सो ज़्यादा कार्ड्स अगेन। ओके, चलिए कार्ड्स निकालते हैं। अब हम देखते हैं कि वो आपसे क्या कुछ कहना चाहते हैं, उनके लव मैसेजेस क्या हैं आपके लिए स्पेशली, <laughs> है ना। Okay, bottom of the deck देख लेते हैं। बॉटम ऑफ द डेक है you are always there when I need you. आप हमेशा वहाँ होते हो जहाँ इनको ज़रूरत होती है, जहाँ इनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है ना, वहाँ पे आप होते हो। तो ये बहुत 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 बड़ी बात होती है, ठीक है। ओके, सो फर्स्ट मैसेज है you are the one that comes to mind when I look up the beautiful stars. ओहो, सो ये जब भी, ठीक है, ये जब भी देखते हैं, इनका माइंड जब भी आ, कहे तो वो खूबसूरत सा नज़ारा देखने की कोशिश करता है, या एक खूबसूरत सा वो जो स्टार्स देखने की कोशिश करता है, खूबसूरत सा नज़ारा कह सकते हैं। आ, उस टाइम आप ही नज़र आते हो, ठीक है। आपसे खूबसूरत इनके लिए कुछ भी नहीं है, ये पर्सन का एक्चुअल में यही कहना है, ठीक है। आप बहुत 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 इनके लिए स्पेशल हो, ठीक है। You love me like no other. So आप इनको इतना प्यार करते हो कि इनको आपसे ज़्यादा कोई और प्यार कर ही नहीं सकता। I miss you even you are in the next room. देखो ये कितना मिस करते हैं आपको। अगर आप इनसे दूर हो होते हो या फिर कहें तो एक अलग रूम में भी होते हो ना, तो भी ये पर्सन आपको बहुत मिस कर रहे होते हैं। You pamper me like your baby. So आप इनको बेबी की तरह हैंडल करते हो। एंड है I start missing you the second you leave. ओहो, सो आप जब भी इनको छोड़ के जाते हो, एक सेकेंड भी नहीं होता है तब तक ये आपको मिस करने लगते हैं, ये आपसे कहना चाहते हैं। Okay, your dreams are my dreams. आपके सपने इनके सपने हैं, ठीक है। आपके सपने जो हैं, जो भी आपके सपने हैं वो इनके भी सपने हैं। ऐसा नहीं सोचो कि सिर्फ मेरे सपने मेरे ही हैं, ठीक है, क्योंकि इन्होंने ऑलरेडी बोल रखा है कि नहीं नहीं। <laughs> You are my inspiration, आप इनकी इंस्पिरेशन हो। वाओ। सो आपसे ये पर्सन का मुझे जहाँ तक दिख रहा है, जो मैसेजेस आ रहे हैं इसके अनुसार से बहुत प्यार करते हैं। Your patience is unreal. आप बहुत ज़्यादा पेशेंस रखते हो अपने अंदर, ठीक है, बहुत ज़्यादा। किसी भी चीज़ को, किसी भी सिचुएशन को सही करने के लिए पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है और आप में वो है। सो ये है आपके पर्सन के कार्ड्स। मिलते हैं अगली रीडिंग में। Bye bye.